हेलो फ्रेंड्स, आज मैं GS paper one history section से आज एक क्वेश्चन लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। क्वेश्चन है, Champaran Satyagrah Swatantrata Sangram me watershed था। तो फ्रेंड्स, यह जो क्वेश्चन है ये छियासठवीं BPSC और चौंसठवीं BPSC में पूछा गया था। उसी प्रकार मिलता जुलता दूसरा क्वेश्चन, क्या आप इस विचार से सहमत हैं कि Champaran Satyagrah भारत में स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ था? और इसी प्रकार और एक मिलता जुलता क्वेश्चन है, Champaran Satyagrah भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, स्पष्ट करें। तो फ्रेंड्स, उनचालीसवां BPSC, सैंतालीसवां BPSC, छियासठवीं और चौंसठवीं BPSC में एक ही प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें बस आपको यही बताना कि जो Champaran Satyagrah है वह किस प्रकार से स्वतंत्रता संग्राम में एक प्रतिलिपि, वाटरशेड मतलब कि प्रतिछाया किस प्रकार से बना, तो उसके ऊपर आपको चर्चा करना है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस प्रश्न का उत्तर लिखने का प्रयास करेंगे। तो सबसे फ्रेंड्स, हम लोग पहले परिचय का बात करते हैं। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि विदेशी शासन और भारतीय शासकों, विदेशी शासन और भारतीय शोषकों के खिलाफ 19वीं सदी में भी किसान के अंदर रोष उत्पन्न हो होना प्रारंभ हो गया था और कई बार उन्होंने आंदोलन का रास्ता पकड़ा। बिहार कृषि प्रधान राज्य है जहां किसान आंदोलनों की सशक्त परंपरा रही है। इन्हीं किसान आंदोलनों में Champaran Satyagrah का एक महत्वपूर्ण स्थान है। Champaran Satyagrah गांधी जी के नेतृत्व में भारत में किया गया यह पहला सत्याग्रह था। सन 2017 में पूरे भारत में Champaran आंदोलन की 100वीं जयंती मनाई गई। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने परिचय में लिखा कि जो Champaran Satyagrah कहाँ पे हुआ है, बिहार में हुआ है। अभी जो ये कब प्रारंभ हुई थी, 1917 में ये प्रारंभ हुई थी। जो अभी 2017 में क्या हुआ कि ये 100वीं जयंती इसमें बनाया गया। अब हम लोग Champaran Satyagrah के क्या कारण है उसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहला कारण क्या है, औपनिवेशिक नीति। तो औपनिवेशिक शासन के आरंभ के साथ ही भारतीय किसानों के औपनिवेशिक शोषण का सिलसिला शुरू हो गया। इस शोषण के दो आधार थे, औपनिवेशिक भू राजस्व नीति, दूसरा कृषि वाणिज्यीकरण। इन दोनों का असर अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आने वाले Champaran के किसानों पर देखने को मिलता है। दूसरा क्या कारण था, तीन कठिया पद्धति का प्रचलन। 19वीं सदी के आरंभ में गोरे बगान मालिकों ने किसानों से एक अनुबंध कराया था, जिसके तहत किसानों को अपनी जमीन के तीन बटा बीसवें हिस्से में नील की खेती करना अनिवार्य था। इसे तीन कठिया पद्धति कहते हैं। 1860 ईस्वी में तक रैयतों को बीघा पीछे पाँच कट्ठा नील बोना पड़ता था, परंतु अठारह सौ सड़सठ ईस्वी के आते आते यह कम होकर एक बीघा में तीन कट्ठा हो गया। किसानों को एक एकड़ नील के लिए साढ़े छः रुपये मिलते थे, जिसे उन्नीस सौ नौ में मॉर्ले की रिपोर्ट पर बढ़ाकर तेरह रुपये कर दिया गया। तो फ्रेंड्स, सबसे जो इम्पोर्टेंट कारण था विद्रोह का, Champaran Satyagrah का, तो मेन यही तिनकठिया पद्धति ही माना जाता है। तीसरा कारण क्या है कि बढ़ता कृषक असंतोष। किसान जीतोड़ मेहनत करते थे, परंतु इसके बदले किसानों को ना तो उचित मजदूरी मिलती थी और ना ही नील की खेती मृदा स्वास्थ्य की दृष्टि से उपयुक्त थी। नील की खेती का प्रभाव फसल चक्र पर भी प्रतिकूल पड़ता था और मृदा की उर्वरा पर भी यही स्थिति थी। जो किसान नील की खेती से मुक्ति पाना चाहते थे उन पर मनमाने ढंग से लगान बढ़ा दिया जाता था। चौथा कारण क्या है? किसानों की बढ़ती मुश्किलें। उन्नीसवीं सदी के अंत में जर्मनी में कृत्रिम रासायनिक रंगों की खोज, जो अपेक्षित सस्ते होते थे, ने नील की खेती को अप्रासंगिक बना दिया। Champaran क्षेत्र के किसान एवं बागान मालिकों दोनों ही नील की खेती को बंद करना चाहते थे। परिणामतः बागान मालिकों ने किसानों को नील की खेती से मुक्ति के लिए नए प्रकार के उपबंध का दबाव डाला, जिसके तहत न सिर्फ लगान की दर बढ़ा दी गई बल्कि अन्य करों में भी मनमानी वृद्धि की गई। रैयतों से पानी के लिए तीन रुपये प्रति बीघे वसूले जाने लगे, जिसे पेन खर्च कहा जाता था। तो फ्रेंड्स, हम लोग Champaran Satyagrah का बात करें तो इसमें बिहार का मैप नहीं बनाए तो कैसे अच्छा लगता। तो हम लोगों को इस आंसर में बिहार का मैप भी बनाना है, साथ में Champaran को भी दर्शाना है। Champaran जो अभी वर्तमान में पश्चिमी Champaran और पूर्वी Champaran है, मैंने पटना को भी दिखाया और साथ ही जो बॉर्डर जितने भी राज्य और देश है, जैसे नेपाल है, उत्तर प्रदेश है, पश्चिम बंगाल है, झारखंड, उसे और जो लखनऊ अधिवेशन हुआ उसके बारे में भी थोड़ा सा दर्शा दिया है। अब हम लोगों को चर्चा करना है लखनऊ अधिवेशन, क्योंकि यहीं पे एक टर्निंग पॉइंट हुआ था कि उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में बिहार से काफ़ी संख्या में प्रतिनिधि शामिल हुए थे, जिसमें Champaran के राजकुमार शुक्ल और ब्रजकिशोर प्रसाद भी थे। इन्होंने Champaran के किसानों की दयनीय स्थिति पर गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया। उनके अनुरोध पर ही गांधी जी Champaran आने और किसानों की स्थिति का अध्ययन करने को सहमत हुए। अब गांधी जी का क्या भूमिका रहा Champaran Satyagrah में, उस पर चर्चा करेंगे। दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को गांधी जी का Champaran आगमन हुआ, लेकिन उनके पहुंचने से पहले ही उनकी कृतियां यहाँ पहुँच चुकी थी। वहाँ के अंग्रेज अधिकारियों के मना करने के बावजूद भी गांधी जी ने अपने सहयोगियों जैसे ब्रजकिशोर प्रसाद, राम राजकुमार शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी, महादेव देसाई इत्यादि बुद्धिजीवियों के साथ गांव में घूमकर किसानों का बयान दर्ज किया। गांधी जी के शांतिपूर्ण ढंग से प्रदर्शन ने अंग्रेजी सरकार को Champaran कृषि समिति गठन करने पर मजबूर कर दिया। इस समिति में गांधी जी भी सदस्य थे। इस समिति ने किसानों की समस्याओं की जांच की गई और कहीं ना कहीं एक सकारात्मक परिणाम भी मिला। अब Champaran Satyagrah क्या परिणाम निकले उस पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। बढ़ते हुए लगान का बढ़े हुए लगान का एक बटा चार हिस्सा वापस कर दिया गया और तीन बटा चार हिस्से की वसूली की गई। जिन कृषकों से नगद राशि ली गई थी उनका 25 प्रतिशत राशि वापस कर दी गई। तिनकठिया पद्धति को समाप्त कर दिया गया। तो फ्रेंड्स, ये सब क्या थे? Champaran Satyagrah के परिणाम थे। अब Champaran Satyagrah का महत्व जो हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि यही जो महत्व है वही जो राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम का एक मील का पत्थर हुआ, यही राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम का वाटरशेड बना। तो सब कुछ जो उत्तर होगा सब इसी के अंतर्गत आएगा कि कैसे Champaran Satyagrah जो कि आगे स्वतंत्रता संग्राम के बहुत सारे आंदोलनों में एक सकारात्मक और एक मील का पत्थर साबित कैसे हुआ, उस पर चर्चा करेंगे। तो Champaran की घटना में Mahatma Gandhi को सर्वमान्य राष्ट्रीय नेता के रूप में स्थापित किया। राष्ट्रीय आंदोलन जनसहभागिता से जन आंदोलन में परिवर्तित हो गया। तीसरा पॉइंट है, Champaran के किसानों की समस्या राष्ट्र स्तर पर मुद्दा बनाया गया, जैसे कि फैजपुर सत्र उसके बाद हम लोगों को देखने को मिलता है। कांग्रेस ने पहली बार किसानों के मुद्दे पर स्पष्ट और सरल रूप अपनाया। अगला पॉइंट, राष्ट्रीय आंदोलन और कृषक समस्या के बीच सहसंबंध स्थापित हो गया, जो खेड़ा, अवध और बारडोली में साफ देखने को मिला। राष्ट्रीय आंदोलन के सामाजिक आधार को विस्तार मिला। Champaran Satyagrah ने व्यक्तित्व से नेतृत्व की एक समक्ष दूसरी पंक्ति में खड़ा कर दिया, जैसे doctor Rajendra Prasad, A N Sinha, J B Kripalani, जिन्होंने भविष्य में न केवल गांधी जी की सहायता की बल्कि बाद में आंदोलनों में महत्वपूर्ण प्रदान प्रदान महत्वपूर्ण नेतृत्व प्रदान भी किया। अगला पॉइंट है, इसने राष्ट्रीय कांग्रेस के चरमपंथियों और नरमपंथियों के बीच वैचारिक खाई को खत्म कर नागरिक असहमति का एक नया तरीका शुरू कर दिया। उसमें आत्मबल की दृढ़ता का परीक्षण किया और कांग्रेस को एक मध्यम वर्गीय राजनीतिक दल से एक जन संगठन में बदल दिया। अब फ्रेंड्स हम लोग चर्चा करेंगे कि Champaran Satyagrah का मूल्यांकन।
तो यह औपनिवेशिक सत्ता और बागान मालिकों से कहीं अधिक भारतीयों की गुलाम मानसिकता के विरुद्ध लड़ाई थी। इन आंदोलन की सफलता का दूरगामी परिणाम यह हुआ कि इस क्षेत्र में विकास का आगमन हुआ, जिसके तहत पाठशाला, चिकित्सालय, खादी आश्रम इत्यादि खोले गए और इससे ग्रामीणों में आत्मनिर्भर को बल मिला। अब इसकी आलोचनाएं देख सकते हैं कि क्या आलोचनाएं की जाती है। कुछ आलोचकों का कहना है कि गांधी जी ने शत प्रतिशत वापसी की मांग क्यों नहीं की, जबकि गांधी जी का कहना था कि 25 प्रतिशत रकम वापस करना भी बागान मालिकों के लिए बहुत बड़ी बेइज्जती थी। यद्यपि किसानों के कष्टों के निवारण के लिए ये उपाय अपर्याप्त थे, फिर भी पहली बार शांतिपूर्ण जन विरोध के माध्यम से सरकार को कुछ मांगों को स्वीकार करने पर सहमत कर लेना एक बड़ी उपलब्धि थी। फ्रेंड्स, अब हम लोग निष्कर्ष के बारे में चर्चा करेंगे। अतः Champaran Satyagrah भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी। तो फ्रेंड्स, इसमें आप घटना आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ला सकते हैं कि ये वाटर शेड थी या एक महत्वपूर्ण घटना थी या एक निर्णायक मोड़ थी। तो आपको जिस प्रकार का क्वेश्चन उस प्रकार का आपको भाषा का प्रयोग करना पड़ेगा कि जिससे सिर्फ किसानों में ही नहीं अपितु देश के सभी वर्गों में राष्ट्रीय चेतना का विकास हुआ। इस आंदोलन से भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को एक नई दिशा प्रदान की। Champaran Satyagrah भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में प्रारंभ होने वाले गांधी युग का प्रथम अध्याय और देश के भावी आंदोलनों का शक्ति पुंज के रूप में हमेशा स्मरणीय रहेगा। तो friends, exam point of view से Champaran Satyagrah बहुत ही इम्पोर्टेंट एक विषय वस्तु है। आपको एक दूसरा क्वेश्चन और बनता है कि Champaran Satyagrah के क्या कारण और क्या परिणाम थे, उसके बारे में चर्चा करें। तो एक दूसरा टाइप का ये क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोगों ने Champaran Satyagrah स्वतंत्रता संग्राम में वाटर सेट था, किस प्रकार था, इस पे हम लोगों ने पूरे डिटेल्स में और अच्छा उत्तर लिखने का प्रयास किया। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.